Hare Krishna, good morning, सुप्रभात। अक्सर लोग एक प्रश्न पूछते हैं कि हमारे सबॉर्डिनेट्स, कलीग्स में अगर कोई सुप्त व्यक्ति है, lazy है, तो उस एम्प्लॉय से, उस व्यक्ति से कैसे व्यवहार करें। तो देखिए, आज हम कुछ ऐसे पॉइंट्स पर चर्चा करेंगे जब आप उस lazy व्यक्ति को भी एक एक्टिव व्यक्ति बना सकते हैं। तो देखिए, करना यह है कि हमको उसके एटीट्यूड पे काम करना चाहिए, यानी कि मनोवृत्ति पे काम करना चाहिए। लोग ज़्यादातर स्किल्स पे काम करते हैं कि मैं इसको स्किल एक्सपर्ट बना दूं, लेकिन हमें मनोवृत्ति पे काम करना चाहिए, एटीट्यूड पे काम करना चाहिए। एटीट्यूड अगर चेंज हो गया तो हम देखेंगे कि वो व्यक्ति ऐसे ऐसे कार्य करेगा जो आपने कभी सोचे भी नहीं है। दूसरी चीज़ है कि कभी-कभी लोग सोचते हैं क्या मैं इसको डांट लगा सकता हूँ, तो जो लोग भौतिकवादी होते हैं वो भर भर के डांट लगाते हैं, अबे सोता रहता है, lazy है तू, और बड़ा गुस्से में बात करते हैं। और जो लोग भक्त बन जाते हैं, हरे कृष्णा जपने लगते हैं, मंदिर जाने लगते हैं, वो कहते हैं क्या प्रभु जी आप ना lazy बहुत है, प्रभु जी थोड़ा सा एक्टिव हो जाओ, वो रिक्वेस्ट के मूड में आ जाते हैं। तो अब हम गुस्सा करें ना करें, ऐसे भी कई बार लोग पूछते हैं। तो देखिए, आप गुस्सा कर सकते हैं, लेकिन उस गुस्से के पीछे, उस डांट के पीछे एक्सप्लॉइटेशन का भाव नहीं होना चाहिए। यानी कि हम उसके साथ कोई ऐसा काम ना करें कि वो व्यक्ति वो ऑफिस से ही भगा दिया जाए या वो जीवन को ही समाप्त करने का सोचने लगे, ऐसा भाव नहीं होना चाहिए। हम उसका भाव होना चाहिए डेवलपमेंट, यानी कि उसकी ग्रोथ हमारा भाव होना चाहिए, फिर उस भाव से डांट लगाएं। आप कहेंगे कैसे? उदाहरण, जैसे माता पिता बच्चे को डांट लगाते हैं तो उसमें क्या भाव होता है? उसको दबाने का या उसको उठाने का? उसको उठाने का। गुरु अपने शिष्य को डांट लगाते हैं, क्यों? ताकि वो एक अच्छे स्तर पर आ सके। ऐसे ही हम एक lazy employee को डांट लगा सकते हैं, अरे तुम थोड़ा सा एक्टिव क्यों नहीं हो जाते हो, है ना, ऐसे करके हम डांट लगा सकते हैं। तो वो कोई अपराध नहीं है, वो कोई गलत बात नहीं है। आप लेकिन उसको एक्सप्लॉइट ना करें, यानी कि आप उसको कहीं हंसी मजाक का एक पात्र ना बना लें कि चार लोग बैठे हैं तो चलो lazy employee के चुटकुले बनाते हैं, उसको हंसी बनाते हैं, उस पर मजाक उड़ाते हैं, हमारे लिए हंसी हो गई और उसके लिए डिप्रेशन हो गया। तो ये काम नहीं करना चाहिए, एक्सप्लॉइट नहीं करना चाहिए। तीसरी चीज़ हमें समझना चाहिए कि हम उस व्यक्ति को ट्रेनिंग्स दें, उसकी मनोवृत्ति के लिए काम करें, उसको ट्रेनिंग्स दें। जैसे भगवत गीता पढ़ने के लिए हम उसे बोल सकते हैं, गीता के कुछ इंस्ट्रक्शंस हम उसको बोल सकते हैं कि तुम श्लोका याद करो। जब वो देववाणी में बोले गए भगवान कृष्ण के संवादों को बोलता है तो वो संस्कृत भाषा उसके अंदर एक उत्साह प्रदान करती है। कभी-कभी हम उसको किसी ना किसी फेस्टिवल्स में एंगेज कर सकते हैं, क्योंकि जो उत्सव होते हैं वो उत्साह प्रदान करते हैं व्यक्ति के लिए। तो कोई भी फेस्टिवल आपके ऑफिस में सेलिब्रेट किया जा रहा हो, चाहे जन्माष्टमी हो, दिवाली हो, उसमें उसको एंगेजमेंट दीजिए तो lazy व्यक्ति ऐसे फेस्टिवल्स में उत्साहपूर्वक एंगेज हो जाते हैं। और हमें क्या करना चाहिए, उस व्यक्ति को हमें ऐसे कामों में एंगेज करना चाहिए जहां टाइम लैप्स हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। यानी कि टैट जो होता है, टर्न अराउंड टाइम, टारगेट ना हो कि ये काम इतने बजे तक होना चाहिए। बेचारा वो lazy है, उसकी पुराने संस्कार है, वो नहीं कर पा रहा है, उसकी एफिशिएंसी नहीं है, तो आप उसे गुस्सा भी करेंगे तब भी वो नहीं कर पाएगा। एक मारुति गाड़ी है, उसके आगे आपने स्पोर्ट्स कार का स्टिकर लगा दिया, उसमें आपने हाई फ्यूल डाल दिया, तब भी वो चलेगी अपनी ही 800 सीसी की स्पीड से, वो फरारी की स्पीड से नहीं चल सकती। इसलिए अगर आप कंपेयर करें, भाई वो देख तू कहाँ चला गया, तू कहाँ है, तो ये कंपैरिजन उसको दुख देता है। इसलिए ऐसा कंपैरिजन ना करें, उसको अपनी स्पीड से चलने दें, उसको ऐसे कामों में एंगेज करें जहां वो बिना टाइम, टाइम को फिनिश करने की ज़रूरत नहीं है, टाइम से अगर बाद में भी काम फिनिश करे तो भी चलना चाहिए। उसकी हैबिट्स को चेंज करने के लिए उसको कुछ सेमिनार्स में लगवा सकते हैं जहाँ पर वो हैबिट चेंजिंग सेमिनार्स होते हैं। और सबसे बेस्ट होता है, श्रील प्रभुपाद जो iskcon के फाउंडर आचार्य थे, वो कहते थे कि lazy व्यक्ति को स्मार्ट बनाने के लिए कीर्तन में उसको सहयोग कराना चाहिए और हमेशा उसको प्रसाद खिलाना चाहिए। प्रसाद, प्रभु के साक्षात दर्शन जिसमें हो, ऐसा प्रसाद उसको फीड करें तो उसकी लेजीनेस चली जाएगी। श्रील प्रभुपाद जब अमेरिका गए तो वहाँ पर इतने lazy लोग थे, पड़े रहते थे, ड्रग्स पीते थे और शराब पीते थे और वो कोई काम नहीं करते थे, ना नौकरी करते थे, ना अपने परिवार का ख्याल रखते थे। ऐसी स्थिति में भी श्रील प्रभुपाद जी ने उन्हें Gita से जोड़ा, उनको हरिनाम से जोड़ा, प्रसाद से जोड़ा और उनकी मनोवृत्ति पर काम किया, तो वो लोग एक iskcon के रिप्रेजेंटेटिव्स बन गए, बड़े-बड़े हाई प्रोफाइल जोन्स के मैनेजर्स बन गए, जीबीसीज बन गए, सन्यासीज बन गए, गुरुज बन गए। क्यों? क्योंकि प्रभुपाद जी ने उनको भगवान से जोड़ा। तो जो भगवान से जुड़ जाता है ऑटोमेटिकली उसके अंदर परिवर्तन आता है। जैसे हम उदाहरण देते हैं, लोहा, लोहे का एक तत्व है ठंडा, शीतल रहना, लेकिन वही लोहा जब आग को स्पर्श करता है तो कैसा हो जाता है? गर्म हो जाता है। ऐसे ही जो व्यक्ति lazy है लेकिन वो कृष्ण का अगर स्पर्श करेगा तो वो lazy व्यक्ति भी स्मार्ट बन जाएगा। तो अगर आप उस lazy को एक्टिव बनाना चाहते हैं, स्मार्ट बनाना चाहते हैं, तो आप उसको कृष्ण से जोड़िए, आप खुद कृष्ण से जुड़िए और उसको भी कृष्ण भगवान से जोड़िए। कृष्ण भगवान से जुड़ने का मतलब है Gita के उपदेशों से जोड़ना, प्रसाद से जोड़ना, हरिनाम से जोड़ना। अगर हम ऐसा कर पाएंगे तो हम देखेंगे ये जो लेजीनेस है ये तमोगुण का लक्षण है। हमारे जीवन में तीन प्रकार के गुण होते हैं, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण। भगवान का भक्त सतोगुणी है। रजोगुणी व्यक्ति बड़ा पैशनेट होता है, मैं करके दिखाऊंगा समाज में, I am number one, I am world number one. अरे भाई, ये पैशनेट व्यक्ति ऐसे बोलता है। और तीसरा होता है तमोगुणी, lazy व्यक्ति होता है, अरे भाई क्या वन क्या टू, जो है सो है, आलस में रहता है। ऐसा जो व्यक्ति है जब वो कृष्ण से जुड़ जाता है तो वो रजोगुण को भी पार करके सतोगुण के स्तर पर आता है, और अगर अच्छा भक्त बन गया तो तीनों गुणों को पार करके शुद्ध सत्व में भी जा सकता है। तो इसलिए भगवान से जोड़ने से बहुत बड़े परिवर्तन आते हैं। इसीलिए लोग गीता ऑफिसेज में पढ़ते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। गीता पढ़ने से बड़े बड़े चमत्कार हुए हैं। भगवत गीता का सत्रहवां अध्याय सभी प्रकार के गुणों के व्यक्तियों का वर्णन करता है। आप उसमें जाइए कि मन की तपस्या क्या है, वाणी की तपस्या क्या है, lazy व्यक्ति कैसे अपने आप को सतोगुण में बदल सकता है, क्या खाएं क्या ना खाएं, कौन सा सतोगुणी भोजन है, कौन सा तमोगुणी भोजन है, ये सारा गीता का ज्ञान हमारे जीवन को परिवर्तित कर सकता है। तो आशा करते हैं आप खुद गीता पढ़ेंगे, अपने एम्प्लॉयज़ को गीता सिखाएंगे, उनके जीवन को बदलेंगे और अपने जीवन को भी बदलेंगे। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए हरे कृष्णा Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.